gopal Negi vlog में आप सभी लोगों का स्वागत है। और बज चुके हैं सुबह के सात और पहाड़ों में लगा हुआ है अभी कोहरा। आज है पहली नवरात्रि, माता रानी की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा बनी रहे।
चुके हैं सुबह के आठ और पहाड़ों में लगा हुआ है कोहरा, देख सकते हो। नीचे को ज़्यादा कोहरा लगा हुआ है, उधर को कुछ नहीं दिख रहा है। हमारे उधर को थोड़ा बहुत कम हो चुका है क्योंकि हमारे उधर को अब धूप आने लगी है और इसकी वजह से थोड़ा बहुत दिख रहा है, देख सकते हो पेड़ थोड़ा बहुत दिख रहा है, नीचे को तो कुछ नहीं दिख रहा है, उधर को ज़्यादा कोहरा लगा हुआ है। फाइनली हमारे इतने सारे हाजरी के फूल खिले हुए हैं, ये देख सकते हो, और इनसे बनाते हैं माला, फिर मंदिरों में चलते हैं इनको चढ़ाने। ये देख सकते हैं इतने सारे होरके हैं।
अब चलते हैं माता रानी के मंदिर में, जो हमारे घर के दो खेत ऊपर है। अब चलते हैं वहाँ और आपको दिखाते हैं मंदिर।
ये है मंदिर, यहाँ से हमारे घर से दिख रहा है और यहाँ पे अभी लगा है कोहरा जो अच्छे से साफ से दिख नहीं पा रहा है। और चलते हैं अब यहाँ दर्शन करने माता रानी के।
और फाइनली हम मंदिर पहुँच चुके हैं।
और फाइनली यहाँ पे इतने सारे हाजरी के फूल खिले हुए हैं, देख सकते हो। ये हैं हाजरी के फूल जो खिले हुए हैं। और यह है मंदिर, यह है माता रानी का मंदिर और यह है दो गोलू देवता के मंदिर। अब चलते हैं मंदिर के अंदर। ये देख सकते हो यह है गोलू देवता का मंदिर।
जय हो गोलू देवता।
ये है माता रानी का मंदिर। यहाँ पे गणेश जी और हनुमान जी का भी मंदिर है। और यह दूसरे गोलू देवता का मंदिर। यहाँ दो गोलू देवता के मंदिर है ये।
और फाइनली यहाँ से नीचे को कुछ नहीं दिखा है क्योंकि यहाँ लगा है कोहरा, देख सकते हो नीचे को सब लगा है कोहरा और यहाँ से उधर को भी लगा हुआ कोहरा। और फाइनली हम आ चुके हैं अपने मंदिर से। अब चलते हैं दूसरे मंदिर में दर्शन करने।
और अब हम चलते हुए माता रानी के धूनी में, जो हर गांव में एक धूनी होती है माता रानी की। और देख सकते हो पहाड़ों में बहुत ठंड हो चुका है। ये देख सकते हो सब कोहरा लगा हुआ है। आठ नौ बजे तक लगेगा ये। धूप भी थोड़ा सा दिख रही है, ये देख सकते हो। नीचे को तो कुछ नहीं दिख रहा, जर को नदी है तो ऊपर को कम हो रखा है क्योंकि थोड़ा बहुत धूप आ चुकी है। अब, अब हम चलते हुए माता रानी के धूड़ी में।
और फाइनली हम अपने धूनी में पहुंच चुके हैं। यह है हमारा धूनी का गेट।
ये है हमारी माता रानी की धूनी। यहाँ पर धूनी की चौखंडी जलते हुए देख सकते हो आप। और अब चलते हैं मंदिर के अंदर माता रानी के दर्शन करने। ये है माता रानी का मंदिर, देख सकते हो आप लोग। पहाड़ों में हर गांव में होती है माता रानी की धूनी।
तो अब हम जा रहे हैं भूमि देवता के मंदिर में दर्शन करने।
तो गाइस यहाँ से इस प्रकार का व्यू दिखता है, देख सकते हो उधर को, क्योंकि अभी सूरज अच्छे से नहीं आ रखा है और बादल भी लगे हैं पहाड़ों में, इसकी वजह से साफ से नहीं दिख रहा है। और हम पहुंच चुके हैं भूमि देवता के मंदिर पर।
तो गाइस फाइनली हम पहुंच चुके हैं भूमि देवता के मंदिर पर।
और गाइस यह है भूमि देवता का मंदिर, देख सकते हो। और नीचे भी मंदिर है और लोगों के, और नीचे को हमारा गांव दिख रहा है, ये देख सकते हो। थोड़ा ये है हमारा गांव और नीचे भी है, पेड़ों की वजह से नहीं दिख रहा अच्छे से। इस यहाँ से इस प्रकार का व्यू दिखता है, देख सकते हो।
तो गाइस अब चलते हैं गोलू देवता के मंदिर में दर्शन करने।
और अब हम चलते हुए गोलू देवता के दर्शन करने के लिए, क्योंकि भूमि देवता का मंदिर यहाँ पर है, देख सकते हो। और यहाँ से थोड़ा सा दूरी पर ही गोलू देवता का भी मंदिर है। ये पहाड़ के टॉप पर है, देख सकते हो, दिख रहा है थोड़ा सा, पहुँचने वाले हैं हम। और देख सकते हो सभी लोगों ने यहाँ घास काट दी है, ये देख सकते हो। और जो ऊपर को घास दिख रही है दूसरे गांव वालों के है, यहाँ से दूसरा जंगल भी पड़ जाता है।
तो गाइस पहुँच चुके हैं गोलू देवता के मंदिर पर, अब चलते हैं अंदर।
तो गाइस ये है गोलू देवता का मंदिर, देख सकते हो। ये नया बना है क्योंकि इसको एक साल और का है, और अभी यहाँ मूर्ति नहीं रखी गई है, देख सकते हो। अंदर से इस प्रकार का दिखता है गोलू देवता का मंदिर। और यहाँ से इस प्रकार का व्यू देख सकते हो। ये ये घास काटने के बाद भी थोड़ा बहुत खेतों में हरियाली अभी भी है, देख सकते हो। ये ऊपर को घास अभी ऐसे ही बची है। और जो दीवार दिखी है बीच में, ये दूसरे गांव वालों का जंगल है उधर को, और नीचे को हमारे गांव वालों का।
तो गाइस हो चुके हैं गोलू देवता के दर्शन और अब चलते हैं घर को।
तो गाइस ये है गांव के सबसे टॉप पर है ये मंदिर, दो और भी मंदिर हमारे उधर हैं, देख सकते हो। यहाँ भी हवा चल रही है सुबह, ये देख सकती हो। दिन भर यहाँ मतलब हवा चलती रहती है और यहाँ से व्यू मतलब देखने का मज़ा ही अलग कुछ और अलग है। ये यहाँ से उधर को अभी हिमालय दिखता है, अभी नहीं दिख रहा है पहाड़ों में क्योंकि धुंध लगी हुई है, बारिश के बाद ही साफ होगा।
तो गाइस पहाड़ों में सुबह के टाइम आई थी धूप और दिन के बज चुके हैं बारह। पहाड़ों में बारिश का मौसम बन चुका है और थोड़ा बहुत बारिश होने भी लगी है। फाइनली पहाड़ों में चार घंटे के बाद बारिश रुक चुकी है अब, और पहाड़ों का मौसम दिखाते हैं आपको कैसा हो चुका है। तो देख सकते हो बारिश का मौसम अभी भी पहाड़ों में बना हुआ है, रात तक बारिश और हो सकती है। वहाँ देख सकते हो वहाँ हॉल लगा हुआ है, ये नदी से पानी ले जाएगा आसमान में और उसके बाद बारिश आधे या एक घंटे में और शुरू हो जाएगी। और इधर को देख सकते हो, इधर को अभी भी बारिश हो रही है और नीचे नदी भी आने लगी है अब थोड़ा बहुत, और इधर को भी बारिश का मौसम बना हुआ है और हमारे वहाँ भी अब बारिश थोड़ा बहुत और शुरू होने लगी है दोबारा से। ये देख सकते हो बारिश के बाद पहाड़ों का नज़ारा इस प्रकार हो जाता है। पहाड़ों में बारिश के बाद मौसम साफ हो जाता है, देख सकते हो ये सारा प्रदूषण बैठ जाता है बारिश के बाद। और यहाँ से नदी भी दिख रही है, यहाँ है नदी और यहाँ है ऊंचे ऊंचे पहाड़, ये देख सकते हो। और बारिश रात तक और हो सकती है। तो पहाड़ों में फाइनली बारिश दोबारा से शुरू हो चुकी है अब, और पहाड़ों में और भी ज़्यादा ठंड हो जाएगा। ठंड पहले से हो रहा था पहाड़ों में और बारिश के बाद और ज़्यादा हो जाएगा। और बारिश देख सकते हो शुरू हो चुकी है। इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पर एंड, फिर मिलेंगे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।